नमस्कार दोस्तों, मैं shriganesh banchare और आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं VALENTINE Day के इतिहास के बारे में। क्या आपको पता है VALENTINE Day कब से शुरुआत हुई है, क्या उसका क्रूर इतिहास है? तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं VALENTINE Day के इतिहास के बारे में, जिसके लिए हमें जाना पड़ेगा आज से 1700 साल पहले, यानी तीसरी शताब्दी में, जिसमें यानी प्राचीन रोम जो कि बड़ा साम्राज्य हुआ करता था, उसके राजा प्रिंस क्लाउडिस, जो कि बहुत ही क्रूर और निर्दयी किस्म के राजा थे। ऐसे ही अपनी प्रजा में एक उन्होंने सर्वे किया और एनालाइज किया कि जो अनमैरिड यूथ है वो मैरिड यूथ के मुकाबले ज़्यादा पावरफुल है, ज़्यादा शक्तिशाली है, ज़्यादा बलशाली है। तो उन्होंने अपने राज्य में एक ऐलान किया कि राज्य में ना कोई प्यार कर सकता है और ना कोई शादी कर सकता है। इससे राज्य की, इस निर्णय से राज्य की प्रजा बहुत निराश थी। राज्य में पूरा निराशी भरा भरा माहौल था। और उसी राज्य में यानी बहुत ही दिल, दिल दरिया और प्यार मोहब्बत को बढ़ावा देने वाले कैथोलिक प्रिंस रहा करते थे, जिनका नाम था सेंट वैलेंटाइन। ये बात उन तक पहुंची। फिर उन्होंने जो राजा है, राजा के खिलाफ, यानी उनके, हम कह सकते हैं कि उनके विपरीत जाकर उन्होंने जो प्रेमी है उनका विवाह करना शुरू कर दिया। फिर कुछ दिनों बाद ये, ये खबर राजा को मिली, तो राजा ने फिर सेंट वैलेंटाइन को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया। फिर सेंट वैलेंटाइन को गिरफ्तार कर लिया गया। बाद में जिस जेल में सेंट वैलेंटाइन को गिरफ्तार किया था, उसी जेल के जेलर की बेटी जो कि अंधी थी, वो अक्सर सेंट वैलेंटाइन से मिलने जाया करती थी। ऐसे ही एक दिन जेलर की बेटी सेंट वैलेंटाइन से मिलने गई, तो सेंट वैलेंटाइन ने अपने प्यारे हाथों से उनकी आंखों पे सहलाया, तो एक चमत्कार हुआ, वो अंधी बेटी देखने लगी। ये बात पूरे राज्य में फैल गई और यही बात क्रूर राजा जो कि क्लाउडिस थे उन्हें भी पता चली। फिर क्लाउडिस ने हुक्म दिया कि सेंट वैलेंटाइन को फांसी की सज़ा दी जाए। तो सेंट वैलेंटाइन को फांसी की सज़ा दी गई और उसी दिन से प्यार मोहब्बत का दिन हम सेलिब्रेट करते हैं। और सेंट वैलेंटाइन के याद में हमने उसे VALENTINE Day भी कहा है और VALENTINE Day से ही हम उसे सेलिब्रेट करते आ रहे हैं।
सेंट वैलेंटाइन जो कि पूरी दुनिया को प्यार मोहब्बत की राह सिखाते हुए अपना देह बलिदान दे दिया, क्या हम अपने माता पिता भाई बहन दोस्तों क्या सभी से प्यार मोहब्बत से नहीं रह सकते? VALENTINE Day का मतलब सिर्फ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के बीच का प्यार ही ना होके अगर हम प्यार की सही परिभाषा जान ले तो प्यार मतलब जो हम माता पिता से करते हैं वो भी तो एक प्यार है, जो दोस्तों से हमें लगाव होता है वो भी प्यार है, अगर जो मूक जानवर है, जानवरों से जो हमें लगाव होता है वो भी प्यार है। रास्ते पे अगर कोई भिखारी रहा है और वो भिखारी देखते ही हमारे अंदर अंदर से एक आवाज़ आती है कि हमें उसकी मदद करनी चाहिए, वो भी प्यार है। तो हमें इस प्यार को बढ़ावा देना है, इस प्यार को आगे लेके जाना है जिसमें इंसानियत झलकती है, और इस इंसानियत झलकने की वजह से पूरी दुनिया में इंसानियत की पावर और बढ़ जाएगी। मैं shriganesh banchare और विदा लेता हूँ आप सभी लोगों से, और मिलेंगे ऐसे ही इतिहास की रोचक सी घटनाओं के साथ। धन्यवाद।